आपको सीधे लिए चलते हैं मेटी जहां पास CM की होगी संबोधित कर रहे हैं फिर एक बार, अब की बार, अब की बार चार सो पार, जहां हम चार सो पार की बात करते हैं तो कॉंग्रेस और इंडी गड़बंदन को शक्कर आने लगता है कि चार सो पार कैसे होना है कि कॉंग्रेस समर्थम के लिए कि सीवी पार्टी को समर्थम करने के लिए पुरा बहुमत की सरकार बनाने के लिए 273 सेट चाहिए कॉंग्रेस इत्ती सीटों पर ही चुनाओ नहीं नड़ पा रहे ही पुरे देश के अंदर तो क्या यह सरकार बनाएगी क्या दूसरा है दूसरा है जो कॉंग्रेस मॉडल देना चाहती है मैं और भाईयों उससे बचना इसलिए बचना मैं उसने बाद में आता हूँ लेकिन जब देश के अंदर अलग-अलग राज्यों में मुझे जाने का उसर प्रप्त हुआ पसी मैं पहले चरण दूसरे चरण तीसरे चरण के मद्दान के बाद जब भी हम चंता जनारतल के पास गए हमने का भी फिर एक बार मोदी सरकार आप चिला रहे हैं अब की बार 400 हो पार की बात कर रहे हैं कैसे होगा तो हर एक और यस एक आवाज आती थी रो आवाज पी ओल्सक्त के थे औरो जो राम को लाए हैं इस यह सद्सक्रीकृ और यह लाज़त पांक्सो वर्सों कंदजार समात्व हुआ है अयोध्या में प्रवराम्यला विराजमान हुए हैं और इसकी बदाई आप सब को विशेश को बदाई और इस पूरी लडाई को अगर आप देश के अंदर देखेंगे न मोदी जी के तीसरी बार आने का प्रभानमंत्री बनने का दोई दो लोग कौन है एक रामदोही है और पाकिस्तान है यही दो दोट कर रह आ पाकिस्तान को भी अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि उसे मौलूम है Кон्ग्रेस को समय जवातनकी विस्वोट होते हैं तो कॉंग्रेस के नियता क्या कह शेए को सीमापार से है आज तो नहीं है न शेवापर का शेए आज तो जोर से बंभू स्पोर्ट होता ही फटाका फट जाये न तो पाकिस्तान सबसे पहले सफाई देता गिसाद मेरा हाथ नहीं है क्योंसे मालूल है मोदी जी के मित्रुत्त में नया भारत है ये छेड़ता नहीं है लेकिन कोई छेड़ता है तो सको छोड़ता भी नहीं है और इसलिए वे ना रहएं तो उसी बाबा ने तो पहले लिख दिया है वह はई वही जो रामरशी राखा और प्रवृ रामकी इच्छा क्या है कि मेरा भथ फिरसे की श्री वार देश का प्रभानमंत्री गले मैं तो मोघवान राम94 मोधी जीक प्रणान मंत्री बनाना आ Hallo तो इस इत्यास की भूमे में फिर से इध्यास रचना है रचना है ना एक दूसरा है कि मोदी जी के नित्रुक्तों में देश का सम्मान बढ़ा है देश की सीमाइं स्प्रक्षित्वी आतंगबाद लक्सल बाद कुरी तरह नियंतित हुआ विकास के बड़े-बड़े कार्य होए हैं हाइवे रेलवे मेट्रों वन डिस्टिक वन मेडिकल कॉलेग्स पैन और भाईयों हर घर नलकी योशिना हर पैसील में फायर स्टेशन आयाइटी आयम एम्स एन आयाइटी वर्ड़ क्लास नुस्टि पंबरी हैं और गरीब कल्यार कारी योशिनाओं की बाद जो एक पाकिस्तान का रागलाप रहे ना इन कांग्रियों से पूछे कि जिसको पाकिस्तान से प्यार हो पाकिस्तान में जाएं लेकिन हिंदुस्तान में मौदी जी के नित्रत्तों में दस वर्ष के अंदर उतने गरीबों को गरीबी रेखा से भारा है जितना पाकिस्तान की आबादी उससे जादा लोग 25 करोड़ों गरीबी रेखा से उपर उठे भारत के अंदर और पाकिस्तान के अंदर 23 से 24 करोड़ की आबादी भूकों मर रही है और भारत 80 करोड़ों को फिरी में रासन के सुविधा का लाप दे रहा है यह है नया भारत पांच लाग रुपे की आइसमान भारत की सुविधा अस देश के अंदर 60 करोड़ों को किसान सम्मान निभी 12 करोड़ परिवारों को 12 करोड़ घरों में देश के अंदर 100 चाले और चार करोड़ घरों को चार करोड़ गरीमों को घर के लाप 14,000 को के लिए में बन गए क्या कर रहे था है कांगे इसी खानना क्या कर रहे थे लोग यहां के गरीमों को मकाम नहीं दे सकते थे यहां के घरों में पानी नहीं पहुचा सकते थे नारी गरिमा के प्रफीक सोचाले नहीं बना सकते थे लेकिन नहीं यह तो दादी ने जो नारा दिया था 1970 में पोता भी वही रिफ्टा जा रहा है और जब इंसे पूछा गया कि क्या करेंगे उन्होंने का गरी भी एक जटके संपत्ति का सर्वे करवाएंगे सर्वे करा करके और फिर इनके बुद्धी दाता आ गये जैसा नाम वेसा काम यानि उसने क्या कहा कहा एक जिरास वरासर टैक्स लगा देंगे वरासर टैक्स का मतलब जानके न आपके बापदादों की आपकी फुरोच होगी जितनी जमीन जितना भी मकान होगा जितनी प्रॉपर्टी होगी जितना जेवराग होगा इसमें से आधे पर एक कॉंग्रेस के लोग जवरन कपचा करने का प्रियाज़ करेंगे ये इनका वरासर टैक्स है यानि अब इनके अंदर औरंग जेब की आत्मा भी भुज गई है जो जजिया क के को स्विकार करेंगे आपने संपति का बंदर मांच करने देए अगे यान को गुंदागर्दी करने की छूड़ देएं ग्याज़ गॉन और वहयों का कॉंग्रेस का भोष्णा पत्र फुर्शा और कि Professor अमाषिए इंस सबसें हैं कि इनके मंसुब हैं इनके मंसुब तो द कि अनुसोची चाती जन जाती और पिछड़ी जाती के आरक्षण के अधिकार पर इनौने सेंद लगाने का प्रियास किया था भारती जनता पाइटी और एंडिये ने उस समय दिरोद किया था हम लोगों ने कई दिनों तक संसद में दिरोद किया कहा था बावा साथ भीमराउं बेटकर ने कहा है बावा साथ भीमराउं बेटकर ने क्या कहा था धार्मिक आधार पर आरक्षण नहीं हो सकता धार्मिक आधार पर आरक्षण नहीं हो सकता कॉंग्रेस ने क्या किया था यूपिये सरकार के समय पहले इनों इत्रस्टी रंगनाद मिस्रा के तृत्वा में कमेटी गढ़ित की और कमेटी ने क्या संस्तुती की उस कमेटी ने कॉंग्रेस के नेताओं के करने पर एक संस्तुती दी कि पिछडी जाजी को मिलने वाला आरकसांड मैंसे 6 पीस भी मुसल्मानों को दे देना चाहिए बारती जन्ता पाठी ने विरोद के आका कि दुबावा साथ की भावना के विप्रीद है समिदान के विप्रीद है ये नहीं होने देंगे भारी विरोद भाव उसको नहीं लापाएगा इसके बाद इन्होंने प्रियास किया जस्टिस राजेंदर सक्चर की अध्यस्ता में एक कमिटी गठिकी इन्हें लगा कि धार्मिक आदार पर तो ये नहीं दे सकते तो इन्होंने बैग दोर से क्या किया कि मुस्लिम समाज की कुछ जातियों को नुसूची जाती में सामिल करके नुसूची जाती की आरक्षण के इदिकार में सेम लगाने का प्रियास किया इसका भी बिरोद किया और जब भारती जन्ता पार्टी में बिरोद किया आप कॉंगरेस फिर से कहती यह जाती है'M जनगण ना करेंगे जाती हैं sya fly कि जातियों को आपस में लडाएंगे आपस में लडाने के बाद फिर से कहेंगे इस आपको अपना पहले ज़गड़ा तर यहिए और फिर आपके ढरक्षण को यह लोगए बातेंगे कोई मुसलमान को देगा कोई किसी और को देगा और फिर बंदर बाढ़ करके आपसे कहेंगे कि भैया आपने जगड़ा पैसी ले है अपने आपका देदिया और फिर भारत के नही विभाजन की नूत्- दियार करेंगे क्या आप इसको बनेगी तो वह अलप संख्यकों की रूटी के अंसार खान पान की स्वत्मत्रता देंगे कौन से ऐसा खान पान है जिए जो बहुत संख्यकों ना पसंद बहुत अलपसंद को पसंदो रेन और भायों रोटी सब खाते हैं चामल सब खाते हैं फिचडी सब खाते हैं, खीर सब खाते हैं, फाल भी सब खाते हैं, लेकिन एक जगा के फर जाता है, जब मुसल्मान को मांस की तरफ जाता है, तो हिंदुस का भी रोध करता है, कहता नहीं, यह नहीं शिकार होगा। कॉंग्रेस अब दो हत्या को भी प्रस्रे देगी, क्या आप इस पाप को सिकार करेंगे क्या, क्या हमें भी इस पाप को सिकार करेगा क्या, क्या हिंदुस्तान इस पाप को सिकार करेगा क्या, कॉंग्रेस के मन्सुमें